Hello friends, welcome back in ACC Deffence Academy. तो यहाँ पे आप लोगों को पता ही होगा एग्जाम में बचे हुए ओनली थर्टी डेज, मतलब आपके पास जो फिफ्थ जनवरी को ACC one three zero conduct होगा उसके लिए केवल एक मंथ है। आपको जो अपनी मेहनत लगानी है, जितने एफर्ट डालने हैं, कुछ करके दिखाना है, वो सिर्फ इस एक मंथ के दम पर ही करना होगा। आप अभी भी आसानी से एक मंथ में ACC one three zero clear कर सकते हैं। वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे, क्या आपका प्लान होना चाहिए। दो तरह से लोग काम करते हैं, एक हार्ड वर्क करते हैं, एक स्मार्ट वर्क करते हैं। आप चाह रहे होंगे कि मैं अभी एक मंथ में पूरा सिलेबस ख़त्म कर दूं, तो आपको उस वे में नहीं जाना होगा, क्योंकि स्मार्ट वर्क करो, जहाँ से क्वेश्चंस आए हैं पी वाई क्यू उठाओ कि कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। ऐसा कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। किस टॉपिक में आपका होल्ड है, किस सब्जेक्ट में आपका होल्ड है, उस पर ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि आपको सबसे पहले कट ऑफ मार्क जितना भी है उसको क्वालिफाई करना है, उसके बाद जाकर आपको रैंकिंग के लिए जाना है। तो जो एक मंथ है उसके लिए आप अपने आसपास जो भी चल रहा है उसको भूल जाओ, केवल फोकस कर दो अपने एग्ज़ाम के लिए। फिफ्थ जनवरी तक पूरे डेडिकेटेड हो जाओ, क्योंकि आज लो, जो लोग आपसे बात नहीं कर रहे हैं, आपको कुछ कहेंगे, वो कल आपकी ही बात करेंगे कि हमारे साथ का एक बंदा जो कि अपने कंधे पे टू स्टार लगाकर आज अफसर बन गया है। तो इस तरह से अपने आप को यदि आप चाहते हैं कि करियर में आगे बढ़ना है, कुछ करना है, उसके लिए आपको एफर्ट एक्स्ट्रा डालना होगा। यदि आपका पास वाला बंदा सो रहा है तो आपको ये फील नहीं करना है कि ये सो रहा है, ठीक है। आपको मोटिवेट होना है अपने आप से कि मुझे कुछ करना है, मुझे लाइफ में आगे बढ़ना है, मेरा जो सपना है वो पूरा करना है, तो उसके लिए मुझे मेहनत करना स्टार्ट करना होगा। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि जो ACC one three zero exam है आपका फिफ्थ जनवरी को कंडक्ट कंडक्ट होगा, इसमें कहीं भी कोई डाउट नहीं है, ठीक है। जो आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा वो पूरा ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, जिसमें तीन सौ मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है। इसमें वन फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे, तो हर क्वेश्चंस के लिए टू मार्क्स हैं, तो टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है, उसके लिए मैं बता रहा हूँ कि नेगेटिव मार्किंग है तो आपको यहाँ पर रिवीजन करना होगा। अभी तक काफ़ी आप लोगों ने पढ़ाई की है, तो उस पढ़ाई को रिवाइज़ करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि Last Moment पर जाकर आप क्वेश्चन देख रहे हैं और वहाँ पर आपको देखने को आया कि वर्ल्ड एनवायरमेंटल डे कब मनाया जाता है, नेवी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, लेकिन आपको डाउट है तो आप वहाँ पर टिक नहीं कर सकते, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। आपका जो प्लस क्वेश्चन सही हुए हैं उसमें से आपका 0.5 मार्क्स कट कर दिया जाएगा। तो रिवीजन मैं बता रहा हूँ बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और सिलेबस इसका क्या है, टोटल 150 प्लस क्वेश्चन रहेंगे, सिक्स सेक्शंस रहेंगे आपके। सेक्शन फर्स्ट स्टार्ट होगा रीजनिंग से और ख़त्म कहाँ पर होगा, ह्यूमैनिटीज़ पे। तो रीजनिंग के बाद में सेकंड पोर्शन में आपको मैथमेटिक्स, थर्ड में जनरल नॉलेज, फोर्थ में जनरल साइंस और फिफ्थ में आपको देखने को मिलेगा इंग्लिश और लास्ट में ह्यूमैनिटीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है।
और आप चाहते हैं कि एक मंथ में अच्छी रैंकिंग के साथ में यदि A C C one three zero clear करना चाहते हैं तो पूरा प्रोसेस मैं बताऊंगा कि आपको किस चैप्टर में कहाँ से क्या तैयारी करनी है, क्या प्लान होना चाहिए। सबसे पहले पी वाई क्यू उठाओ। पी वाई क्यू आपको कहाँ मिलेंगे? ACC Deffence Academy के एप्लीकेशन पे फ्री ऑफ कॉस्ट में अपलोड किए गए हैं। सारे प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन, लास्ट फाइव से टेन ईयर्स के क्वेश्चन पेपर आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो उसको डाउनलोड कहाँ से करोगे? लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ACC Deffence Academy application का, वहाँ पे आपको पी वाई क्यू मिल जाएंगे। सेकंड मॉक टेस्ट, जो कि हम हमारे क्रैश कोर्स में भी फोकस करते हैं। मॉक टेस्ट, जितने मॉक टेस्ट लगाओगे इस टाइम पे उससे आपके उतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर हो रहे हैं, साथ में आपको पता चल रहा है कि मुझे किस सब्जेक्ट में प्रॉब्लम आ रही है। तो ये दो चीज़ आपके लिए की फैक्टर बनने वाले हैं, ठीक है, जिससे कि आप पता कर सकते हो कि आप कितने पानी हो, मुझे कहाँ पे अभी तैयारी करनी है, एक मंथ में एक्स्ट्रा फोकस क्या होना चाहिए। सेकंड, आपका जो स्ट्रॉन्ग पोर्शन है, जैसे कि रीजनिंग, रीजनिंग में बहुत ही आसान क्वेश्चन आते हैं। जो हमारे ACC Deffence Academy के स्टूडेंट्स रहे हैं वो 25 में से 25 सही कर कर आए हैं, ठीक है, और मैक्सिमम स्टूडेंट 20 प्लस सही कर कर आते हैं, तो वहाँ से आपको 80 प्लस स्कोर मिल रहा है डायरेक्ट डायरेक्ट, ठीक है। 50 मार्क्स का है तो आपको 40 प्लस स्कोर मिल जाएगा केवल रीजनिंग से, काफ़ी मैटर करता है। सेकंड, आपका जनरल नॉलेज, जनरल नॉलेज से आपको पता है कि क्वेश्चंस किस जगह से आने हैं, वही क्वेश्चंस हर बार वो पूछता है, तो उन चीज़ों को पढ़ो, ठीक है, जिससे कि आपका स्ट्रॉन्ग पोर्शन पहले दो तीन बना लो। जैसे कि किसी को मैथ में प्रॉब्लम होती है, किसी को इंग्लिश में होती है, उसको थोड़ा लाइट रखो, उसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं वो हम आपको वीडियोस में कवर कर देंगे। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, जिससे कि आपको पता चले कि कौन सा इंपॉर्टेंट वीडियो जो आपके यूज़ का है वो आ गया है और आपको किस तरह से वो हेल्प करेगा, क्योंकि हर एक वीडियो आपको दो से चार मार्क्स देने वाला है एसीसी एग्जाम में, ये मैं श्योरिटी दे रहा हूँ, ठीक है। तो पहले बात करेंगे रीजनिंग की। रीजनिंग में आपको दो पोर्शन देखने को मिल जाएंगे, वर्बल रीजनिंग और non verbal reasoning. Verbal reasoning से आपके हर जितने भी टॉपिक्स हैं उनसे एक एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। नंबर सीरीज हुआ, letter series, analogy, coding, decoding, drawing conclusion, ranking, blood relation, distance and direction test, symbol substitution, calendar and clock. और जो आपका नॉन वर्बल रीजनिंग है, मतलब पंद्रह क्वेश्चंस ये आपको आसानी से हो जाएंगे, केवल आपको करनी क्या है, प्रैक्टिस। लास्ट ईयर्स के क्वेश्चन उठाकर जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं उनकी प्रैक्टिस कर दो, ठीक है। या फिर आपके पास प्रैक्टिस सेट चाहिए तो एक बार कमेंट बॉक्स में बता दो कि आपको रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट चाहिए। टेलीग्राम चैनल पर already A C C one two nine के लिए अपलोड किए गए थे, आप लोगों के लिए भी अपलोड कर दिए जाएंगे, जिससे कि आप सारी रीजनिंग आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। और जो हमारा आज क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाला है, थर्टी डेज़ में आपको टॉप फाइव हंड्रेड रैंकिंग दिलाएंगे, क्योंकि इसमें इसी तरह से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन पर फोकस किया जाएगा। हमारे जो टीचर्स हैं लास्ट फाइव ईयर्स से आपको ट्रेनिंग दे रहे हैं एसएससी के लिए, उनको पता है कि कहाँ से क्या क्वेश्चन आता है। तो वन मंथ में यदि आपको अभी भी कोई डाउट हो रहा है कि मैं एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर सकता, तो ये जो व्हाट्सअप नंबर आपको दिख रहा है eight one two zero seven four five nine six six, इस पर मैसेज आप कर सकते हैं किसी भी टाइम पर, ठीक है। रीजनिंग के बाद में आपका सेकंड पोर्शन आएगा मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स में आप अर्थमेटिक पर जाएंगे तो इसमें आपको जो स्ट्रॉन्ग पोर्शन लगता है, जैसे कि आपका वर्क एंड टाइम हुआ, आपने कई क्वेश्चंस किए होंगे, ठीक है, एप्टीट्यूड टेस्ट में। इसके बाद में आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस है, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट है, इनसे एक एक क्वेश्चन देखने को मिलता है नॉर्मली, ठीक है। ट्रेन बोट वाले आपके क्वेश्चंस हुए तो वो सिंपल क्वेश्चन रहते हैं, तो आप अर्थमेटिक के क्वेश्चन आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हैं यदि मैथ में कमज़ोर है तो आपको अर्थमेटिक आसानी से जो रिपीटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं उन पर ध्यान देना है। सेकंड आप बात करेंगे एलजेब्रा। एलजेब्रा में आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे सॉल्व करनी है केवल इतना पता हो, और रूट कैसे फाइंड करने हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, तो आप एलजेब्रा के दो से तीन क्वेश्चन सही कर कर आ जाओगे। मेंसुरेशन में बात करें तो मेंसुरेशन आपका पूरा डिपेंड है फार्मूला पर। आपको यदि फार्मूले याद हैं तो मेंसुरेशन के क्वेश्चंस आप कर देंगे, यदि फार्मूले याद नहीं है तो कुछ भी कर लो, आप वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, नेगेटिव मार्किंग वहाँ पर ले आएंगे। तो उसके लिए आपको मेंसुरेशन के फार्मूले पते होने चाहिए। ट्रिग्नोमेट्री में सिंपल है, आइडेंटिटी याद करो सारी, और हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चंस हर बार बोलता हूँ कि दो क्वेश्चंस आते हैं हाइट एंड डिस्टेंस से, जिसमें सिंपल आपको साइन कॉस थीटा, मतलब आपका जो परपेंडिकुलर बटे में हाइपोटेनियस है, केवल ये करना है, उससे आपका इसका आंसर निकलता है। तो हाइट एंड डिस्टेंस में जो क्वेश्चंस हैं वो करके आपको आना होगा। जियोमेट्री में केवल आप थ्योरी के ऊपर जाओ, इंटरसेक्ट लाइन क्या होती है, एंगल्स क्या होते हैं, इतना पढ़ लोगे तो आपको एक दो क्वेश्चन जियोमेट्री से आसानी से बनेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट आपका है प्रोबेबिलिटी। तो नाइन्थ टेंथ में आपने प्रोबेबिलिटी की है, किस तरह से नॉर्मल प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस आते हैं, कोई ज़्यादा हार्ड एंड टफ नहीं आएगा। आपके जो क्वेश्चंस रहेंगे कि एक बैग में से लाल बॉल निकाली, ब्लू बॉल निकाली, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी ये आपको बताना होगा। और मीड मोड है आपका, मीन है और मीडियन है, इनके सिंपल तीन चार फॉर्मूले हैं, वो याद कर लो तो आप स्टैटिस्टिक्स का क्वेश्चन सही कर कर आ जाओगे। तो मैथमेटिक्स का फंडा ये है कि जिन क्वेश्चंस को बार बार रिपीट किया गया है, फॉर्मूले आपको याद करने हैं, उनसे आप मैथ अपनी आसानी से कर सकते हैं यदि आप मैथ में कमज़ोर फील कर रहे हो। थर्ड आपका आता है जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज के लिए आपको कहीं नहीं जाना है, यूट्यूब पर सारे वीडियो अवेलेबल हैं। इसमें आपको हु इज़ हु में क्या है, जो भी न्यूली अपॉइंटमेंट चेंज हुए हैं वो आपको याद करने होंगे। और जनरल नॉलेज को पार करने का मैं एक आसान तरीका जो बता देता हूँ कि आपका जो जनरल नॉलेज आता है ACC में 50 परसेंट आपका करंट अफेयर से रिलेटेड रहेगा। आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सारे करंट अफेयर से बनने वाले हैं। Who is who में आपके क्वेश्चंस आएंगे तो नया चीफ कौन बना हुआ है, नए अपॉइंटमेंट कौन से हुए हैं, उसके थ्रू आपका क्वेश्चंस मिल जाएगा। यदि आप डिफेंस फोर्सेस में जाएंगे तो जो भी एक्सरसाइज अभी कंडक्ट हुई हैं उनसे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और नॉर्मली जो आपके स्टैटिक जी के क्वेश्चन है, जैसे कि नेवी डे आ जाए तो नेवी डे का क्वेश्चन आ जाएगा, आर्मी डे का क्वेश्चन आ जाएगा, एयरफोर्स डे का क्वेश्चन आ जाएगा। ये क्वेश्चन आपको आर्म फोर्सेस से देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। उसके हेडक्वार्टर पूछ सकते हैं आपको, कितने कमांड हैं तीनों आपकी डिफेंस फोर्सेस में, ये आपसे पूछ सकते हैं। रेजिंग डे कब होता है, जैसे पैरामिलिट्री आपकी फोर्सेस हुई, तो ये क्वेश्चंस आपको देखने हैं जिससे कि आप ये जनरल नॉलेज के दो टॉपिक क्लियर कर लेंगे। थर्ड टॉपिक आपका आता है स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स में कितनी बार बोला है, अपकमिंग स्पोर्ट्स से हर बार क्वेश्चन आते हैं दो। आने वाला ओलंपिक कौन सा है, वर्ल्ड कप कौन सा है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आने वाला है, हाल ही में कौन सा वर्ल्ड कप हुआ है, इतना कवर करोगे तो स्पोर्ट्स से दो क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद में फोर्थ है आपका आर्ट एंड कल्चर और लिटरेचर। इसमें आपको फेयर फेस्टिवल कहाँ पे कौन सा फेयर हुआ है, ठीक है, हेरिटेज साइट्स आपकी कहाँ पे कौन सी हैं, और आपके जो जितने भी ट्राइब्स वगैरह हैं कहाँ पे कौन सी ट्राइब्स पाई जाती है। और नेक्स्ट आपके आर्ट और आर्टिस्ट, मतलब कौन क्या चीज़ यूज़ करता है, ठीक है, ये आपको आर्ट एंड कल्चर में देखना होगा। नेक्स्ट आपका आता है नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स, तो इसमें आपको करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि पिछला जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें यूक्रेन रसिया वार के बारे में आया था, तो इस बार आपका चांस है कि जो हमास और इजराइल के बीच में वार हुआ है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए, तो आपको जो करंट अफेयर्स है उसकी एक वीडियो पब्लिश कर दी जाएगी लिस्ट में फाइव लास्ट फाइव से सिक्स मंथ के करंट अफेयर्स हम अपलोड कर देंगे। साथ ही साथ जो क्लासेस हम लेते हैं नाइट में उनमें हम कवर करते हैं, ठीक है, जिससे कि आपके तीन चार क्वेश्चन आसानी से उस करंट अफेयर से बनेंगे। और साथ में जितने भी आपका जीके है तो ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको जीके के वहाँ से मिल जाएंगे। नेक्स्ट आपका पोर्शन आता है जनरल साइंस। तो जनरल साइंस में आप प्रायोरिटी रखो, कंप्यूटर साइंस इजी है, क्वेश्चंस आपके पांच क्वेश्चन आप आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हैं। सिंपल कंप्यूटर का बेसिक पूछा जाता है, कोई डीपली क्वेश्चन नहीं रहते। आपको software, hardware, input devices, output devices, operating system क्या होता है, ठीक है, ये सब क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, कोई ज़्यादा टफ नहीं रहेगा। तो कंप्यूटर्स की आप एक बार क्वेश्चंस को रेफ़र भी मार दोगे तो आपको याद हो जाएगा। आज की जनरेशन कंप्यूटर पे काम कर रही है तो सबको पता है कि कंप्यूटर के क्या क्वेश्चंस हैं, क्या इसका ओएस है, क्या एप्लीकेशंस हैं। नेक्स्ट आपका एनवायरमेंटल साइंस से भी नॉर्मल क्वेश्चंस रहेंगे, वो भी करंट अफेयर्स से रिलेटेड रहते हैं। लेकिन आपके फिजिक्स, बायोलॉजी और जो केमिस्ट्री है इसमें आपको थोड़ा एफर्ट डालना होगा और उसके लिए भी यहाँ पे क्वेश्चंस डेली अपलोड किए जाते हैं साइंस के, ठीक है। जुगल सर बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं, एक एक चीज़ रिलेटेड क्वेश्चंस आपको बताए जाते हैं। और क्लासेस यदि आप अटेंड करेंगे तो ये मैं गारंटी दे रहा हूँ कि आप साइंस, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, ये जो पोर्शन है जो आपको हार्ड लगते हैं, जिनमें आपको प्रॉब्लम होती है, उनमें कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ से आप फिजिक्स है, फिजिक्स में आप जो थ्योरी पोर्शन है उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि लास्ट ईयर्स क्या हुआ था कि न्यूमेरिकल्स थोड़े ज़्यादा आ रहे थे, जिनकी वजह से थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। तो वहाँ पे आप टाइम वेस्ट ना करके जहाँ पे आप कम समय में ज़्यादा ग्रैप्स कर सकते हैं उस चीज़ को फोकस करो, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है इंग्लिश। इंग्लिश के लिए spotting errors, direct indirect narration, synonyms, antonyms, phrase and items, और इसके बाद कंप्रीहेंशन पैसेज। तो पैसेज में आप पाँच के पाँच क्वेश्चन सही करके आ सकते हैं। थोड़े से फ्रेजेस आइटम्स आप रीड करेंगे तो आपको मिल जाएंगे। लास्ट ईयर्स के इनमें कवर करना बहुत ज़रूरी है। और अभी हाल ही में सुरेंद्र सर ने आपको डिस्क्राइब किया था कि इंग्लिश में 50 में से 50 मार्क्स कैसे ला सकते हैं, तो एक बार वो वीडियो जाकर ज़रूर देखें, जिससे कि आपको पता चलेगा कि मुझे किस तरह से किस चैप्टर में क्या पढ़ना है, कि इंग्लिश में वो कहाँ से आएगा। नेक्स्ट है आपका ह्यूमैनिटीज़। ह्यूमैनिटी में history, geography, polity, economics, national and international organisation, सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे यूट्यूब पर अपलोड किए गए हैं। हिस्ट्री से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे अधिकतर मॉडर्न हिस्ट्री से, ठीक है। एंशिएंट हिस्ट्री के पर नहीं जाता है। मॉडर्न हिस्ट्री में जितने भी आपके एक्ट वगैरह हुए हैं, जितने भी वॉर वगैरह हुए हैं, वो यहाँ पे आपको पूछेगा। जियोग्राफी में आपके वर्ल्ड जियोग्राफी से नॉर्मल क्वेश्चंस आएंगे, कुछ रहेंगे आपके इंडियन जियोग्राफी से। पॉलिटिकल साइंस में जितने भी अमेंडमेंट हुए हैं, ठीक है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बोला जाता है, कौन सा अमेंडमेंट एक्ट कब आया, आपके जो फंडामेंटल राइट्स हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, वो किस पार्ट्स के अंदर आते हैं, आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन था कब आया, कितने दिन में बना, ये सब नॉर्मल क्वेश्चंस हैं। तो पॉलिटी के कहीं भी आप जाकर सर्च करेंगे इंपॉर्टेंट पॉलिटिक्स क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। इवन टेलीग्राम चैनल पर आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। नेशनल एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में आपको जितने भी नेशनल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उनका हेडक्वार्टर, उनका फॉर्मेशन कब हुआ था और उनके करंट में हेड कौन है, ये आपको याद करना होगा। तो आसानी से आप 200 प्लस स्कोर कर सकते हैं अभी भी एक मंथ की तैयारी में ACC 130 में। या फिर भी आपको कोई डाउट है तो हमारा जो कोर्स है ACC 130 crash course, जिसमें आपको एक मंथ में टॉप 500 रैंकिंग दिलाने का हम वादा करते हैं, इसको आप अभी Enroll कर लीजिए आज ही से और अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको शॉर्ट शॉर्ट पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, तो आपको कहीं और नहीं जाना पड़ेगा पढ़ाई करने के लिए। सारे नोट्स आपको आपके मोबाइल में अवेलेबल हो जाएंगे, वहाँ से आप तैयारी कर सकते हैं। तो टू द पॉइंट आपका सबसे मेन बात जो अब आ रही है टाइम, टाइम की वैल्यू आपको करनी होगी और आपका टाइम कम लगेगा। डायरेक्ट आपको पीडीएफ नोट्स दिए जाएंगे, short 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 recording lectures रहेंगे। कहीं भी टॉपिक में आपको समझ नहीं आ रहा, आप एप्लीकेशन पर जाएंगे और उसका जो रिकॉर्डिंग लेक्चर्स है उसको अटेम्प्ट करेंगे, आपको सारा टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे मैराथन क्लासेस मिलेंगी रात में डेली, जिसमें कि आप अपने डाउट पूछ सकते हैं। आपको इंपॉर्टेंट जितने भी MCQ और One Liners हैं जो कि बार बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, वो वहाँ पे कवर कराए जाएंगे। तो ये सब आपको मिल रहा है ओनली 999 में।
सॉरी, आपको ये कोर्स केवल 999 मतलब ट्रिपल नाइन में ये कोर्स मिल जाएगा एक मंथ के लिए। तो ऑफ़र कुछ ही समय के लिए और टाइम आप लोगों का इंपॉर्टेंट है। आज से ज्वाइन करेंगे तो आप आज से पाँच से दस मार्क्स एक्स्ट्रा लेकर आएंगे, ठीक है। तो इसे ज्वाइन करने के लिए आपको eight one two zero seven four five nine six six इस नंबर पर मैसेज करना होगा, या फिर कोर्सेज पर जाकर ACC 130 का जो क्रैश कोर्स है इस पर क्लिक करके आप इसे Enroll कर सकते हैं और अपना जो सपना है उसे पूरा कर सकते हैं। और आपके जो एग्ज़ाम डेट था इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको देखना है तो ये है fifth Jan two zero two four को ये कंडक्ट होगा, ठीक है। Thank you and wish you very all the best for your exam. और कहीं भी कोई डाउट प्रॉब्लम है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। बाकी यदि आपको नेट की बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है तो आप डायरेक्ट हार्ड बुकलेट्स भी ऑर्डर कर सकते हैं जो कि हमारे एप्लीकेशन पर आपको मिल जाएंगे। Thank you.